जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। इससे हमारे डाले गए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुंचेगी आप तक सबसे पहले। दोस्तों, नवरात्र में उपवास रखने की परंपरा आदिकाल से चली आ रही है। चैत्र नवरात्र इस वर्ष 6 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं और 14 अप्रैल को राम नवमी का त्यौहार मनाया जाएगा। नवरात्र में कुछ भक्तजन पूरे नौ दिन का उपवास करके माँ भगवती की पूजा आराधना करते हैं। लेकिन खास बात यह है कि नवरात्र में उपवास करने पर साफ सफाई और शुद्धता का खासा ध्यान रखना ज़रूरी होता है। पूजा की सभी सामग्री पूरी होनी चाहिए और स्वच्छता के साथ व्रत को संपन्न किया जाना चाहिए। साथ ही उपवास रखने वालों के लिए कुछ विशेष नियम बताए गए हैं, जिनका पालन करना ज़रूरी होता है। तो आइए जानते हैं कौन से हैं वो नियम। दोस्तों, पहला है, पुराणों में बताया गया है कि उपवास रखने से मन पवित्र होने के साथ ही शुद्ध भी होता है। जब आप नवरात्र में व्रत रखते हैं तो माँ दुर्गा प्रसन्न होकर भक्तों को अपना आशीर्वाद देती है। माँ के आशीर्वाद से घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, दूसरा है वैज्ञानिक महत्व। विज्ञान भी कहता है कि उपवास रखने से बहुत से फायदे होते हैं। नवरात्र की शुरुआत जब होती है तो मौसम में बदलाव आता है। मौसम में परिवर्तन का शरीर पर कई बार दुष्प्रभाव भी पड़ जाता है। ऐसे में उपवास रखने से शरीर में सभी अवयवों का संतुलन बना रहता है। आपकी ऊर्जा में भी एक विशेष संतुलन बना रहता है, जो आपको सीधे ईश्वर से जोड़ता है। दोस्तों, तीसरा है गर्भवती महिलाओं के लिए उपवास रखने के लिए मनाही। कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और बुजुर्ग महिलाओं को उपवास नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से उनकी सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, चौथा है नवरात्रों में कुछ चीज़ों का वर्जित होना। उपवास रखने वाले या फिर आपके घर में कोई भी उपवास रखता है या घर के सदस्य मांस, मदिरा, अंडे, प्याज, लहसुन आदि का सेवन ना करें और साथ ही नमक और मसालेदार चीज़ों से दूर रहें। दोस्तों, पांचवा है अल्कोहल और धूम्रपान। नवरात्र के दौरान घर में या घर के बाहर भी अल्कोहल का सेवन और धूम्रपान का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, छठा है काले कपड़े पहनना। अगर आपने उपवास रखा है तो आपको नौ दिनों तक काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। भक्तों को सुबह और शाम को सूर्यास्त के बाद पूजा करनी चाहिए और सदैव स्वच्छता का पालन करना चाहिए।
दोस्तों, नंबर सात है आहार। उपवास रखने वालों को दिन में केवल एक बार सात्विक भोजन या फिर फलाहार करना चाहिए। दिन में केवल एक बार ही भोजन करें। दोस्तों, नंबर आठ है दया धर्म। नवरात्र में दान पुण्य का भी बहुत महत्व होता है। नवरात्र में आपको ज़रूरतमंदों को कुछ ना कुछ दान करते रहना चाहिए। ऐसा करने से ना सिर्फ माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं, बल्कि आपके ग्रह दोष भी कम होने लगते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें जिन्हें आपको नवरात्रि में उपवास के दौरान याद रखना चाहिए। इन नियमों का आपको नवरात्रों में पालन करना चाहिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय।